जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी व्रत की। मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको श्री राधा अष्टमी व्रत 2022 से संबंधित सारी जानकारी देने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस वर्ष 2022 में श्री राधा अष्टमी व्रत किस दिन आ रहा है और साथ में आपको बताएंगे कि श्री राधा अष्टमी का व्रत का शुभ मुहूर्त कौन सा है और श्री राधा अष्टमी व्रत के रखने की कौन सी विधि है। सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के जन्माष्टमी के व्रत के 15 दिन के बाद श्री राधा अष्टमी व्रत आता है और श्री राधा अष्टमी व्रत को भगवान श्री राधा कृष्ण जी के भक्त बड़ी श्रद्धा भावना के साथ रखते हैं। इस दिन श्री राधा रानी जी का और भगवान श्री कृष्ण जी का बड़ी श्रद्धा भावना से पूजन किया जाता है। श्री राधा अष्टमी व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को आता है। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस वर्ष 2022 में श्री राधा अष्टमी व्रत 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को है। जी हाँ, श्री राधा अष्टमी व्रत इस वर्ष 2022 में 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को है। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि का शुभारंभ 3 सितंबर 2022 दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट पर हो जाएगा और अष्टमी तिथि की समाप्ति अगले दिन अर्थात 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर हो जाएगी। इसलिए इस वर्ष श्री राधा अष्टमी का व्रत 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को ही रखा जाएगा, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार राधा अष्टमी का व्रत उसी दिन रखा जाता है जिस दिन सूर्य उदय होने के समय अष्टमी तिथि हो। इसलिए इस वर्ष 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को ही श्री राधा अष्टमी का व्रत रखा जाएगा। श्री राधा रानी जी का अवतार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को रावल ग्राम में दिन के 12 बजे हुआ था। उस हिसाब से भी जो 3 सितंबर की अष्टमी तिथि है वो बारह बजकर पच्चीस मिनट के बाद है, इसलिए 3 सितंबर को किसी भी तरह से श्री राधा अष्टमी का व्रत नहीं रखा जा सकता। तो 4 सितंबर दिन रविवार को ही श्री राधा अष्टमी व्रत रखा जाएगा। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि श्री राधा अष्टमी का व्रत किस विधि से रखा जाता है, श्री राधा अष्टमी के व्रत को रखने की कौन सी विधि है, सारी जानकारी हम आपको यहाँ पर देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि श्री राधा रानी जी का अवतार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को श्री रावल ग्राम में हुआ था। वैसे श्री राधा रानी जी को बरसाने वाली कहते हैं। भक्त लोग जब श्री धाम वृंदावन जाते हैं तो उस समय बरसाने में श्री लाडली जी के मंदिर के दर्शन अवश्य करते हैं। और कुछ भक्त ये नहीं जानते कि श्री राधा रानी जी का अवतार रावल ग्राम में हुआ था। श्री राधा रानी जी का जन्म अपनी नानी जी के यहाँ हुआ था और श्री राधा रानी जी की नानी का नाम मुखरा देवी है। जब श्री राधा रानी जी का अवतार हुआ था तो उनकी नानी मुखरा देवी ने बड़ी प्रसन्नता के साथ उत्सव मनाया था। उसी समय से श्री राधा अष्टमी उत्सव को मनाने की परंपरा चली आ रही है। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि श्री राधा अष्टमी का व्रत कैसे रखा जाता है। तो श्री राधा अष्टमी का व्रत हमारे हिंदू धर्म में एकमात्र ऐसा व्रत है जो दिन के 12 बजे ही खुल जाता है, क्योंकि श्री राधा रानी का अवतार दिन के 12 बजे हुआ था। तो जिस भक्त ने श्री राधा अष्टमी का व्रत रखना हो उसको ये चाहिए कि 4 सितंबर 2022 दिन रविवार को सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लें। स्नान करने के बाद साफ सुथरे वस्त्र पहन लें। उसके बाद आप श्री राधा कृष्ण भगवान जी का पूजन करें। अपने घर के मंदिर में आप भगवान श्री राधा कृष्ण जी का पूजन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो अपने घर के आसपास भगवान श्री राधा कृष्ण जी के मंदिर में जाकर भगवान जी का पूजन कर सकते हैं। श्री राधा कृष्ण भगवान जी का पूजन पूरी श्रद्धा भावना के साथ करना चाहिए। धूप, दीप, फल और जल इत्यादि से भगवान जी का पूजन करें और साथ में तुलसी माता का पूजन भी अवश्य करना चाहिए। और श्री राधा अष्टमी के व्रत की कथा भी अवश्य पढ़नी चाहिए या सुननी चाहिए। हमारे इसी चैनल पर श्री राधा अष्टमी के व्रत की कथा भी डाली जाएगी, उस कथा को भी कृपया आप जरूर सुनें। तो श्री राधा अष्टमी के व्रत की कथा को पढ़ने या सुनने के बाद श्री राधा कृष्ण भगवान जी की आरती करनी चाहिए। पूरी श्रद्धा भावना से भगवान जी की आरती करें। इस तरह से भगवान श्री राधा कृष्ण जी का पूजन किया जाता है। और दिन के 12 बजे श्री राधा रानी जी का अवतार हुआ था, तो इसलिए दिन के 12 बजे आप फिर से भगवान श्री राधा कृष्ण जी का पूजन करें और उस समय दूध और फल भगवान को भोग लगाएं, श्री राधा रानी जी को भोग लगाएं। उसके पश्चात वो भोग जब आप लगा देंगे उसे प्रसाद रूप में ग्रहण करें। तो उस प्रसाद को आप स्वयं खाएं और परिवार वालों को खिलाएं। तो इस तरह से श्री राधा अष्टमी का व्रत दिन के 12 बजे प्रसाद खाने के साथ ही खुल जाता है। श्री राधा अष्टमी का व्रत हमारे हिंदू धर्म में एकमात्र ऐसा व्रत है जो दिन के 12 बजे खुल जाता है। उसके बाद आप सारा दिन कुछ भी खा सकते हैं, आप चावल खा सकते हैं, रोटी खा सकते हैं, कुछ भी खा सकते हैं। लेकिन एक बात आप ध्यान में जरूर रखें कि श्री राधा अष्टमी के व्रत के दिन आपने प्याज और लहसुन नहीं खाना। प्याज और लहसुन वाली कोई भी चीज़ आपने नहीं खानी। सात्विक भोजन आप कुछ भी कर सकते हैं, दूध पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, कुछ भी अगर आप खाना चाहें तो आप खा सकते हैं, लेकिन प्याज और लहसुन उसमें नहीं होना चाहिए। श्री राधा रानी ने अपने भक्तों पर इतनी कृपा की है कि दोपहर के 12 बजे ही श्री राधा अष्टमी का व्रत खुल जाता है, अर्थात राधा अष्टमी व्रत दोपहर के 12 बजे तक ही होता है। उसके बाद भक्त जो कुछ चाहें वो खा सकते हैं। तो हमारे यहाँ पर मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा अंबाला शहर में श्री राधा अष्टमी का व्रत ये उत्सव बड़ी धूमधाम के साथ हर वर्ष मनाया जाता है। श्री राधा रानी सरकार को छप्पन भोग समर्पित किए जाते हैं। श्री राधा अष्टमी के दिन हमारे यहाँ मंदिर में बड़ी श्रद्धा भावना से कथा, कीर्तन, श्री राधा नाम संकीर्तन और साथ में छप्पन भोग का प्रसाद और उसके साथ ही भंडारे का विशेष आयोजन किया जाता है। भक्त बड़ी श्रद्धा भावना से श्री राधा अष्टमी का महोत्सव मनाते हैं। तो आप सबको हमने श्री राधा अष्टमी के व्रत से संबंधित सारी जानकारी दे दी है। अगर आपके मन में कोई और प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप सबकी सुविधा के लिए अपना मोबाइल नंबर भी हम आपको दे रहे हैं। आप व्हाट्सएप पर कुछ भी पूछ सकते हैं या आप फ़ोन भी कर सकते हैं। तो ये नंबर आप स्क्रीन पर सामने देख रहे हैं, इस नंबर पर आप कोई भी प्रश्न इस व्रत से संबंधित पूछ सकते हैं। तो मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से श्री राधा अष्टमी के व्रत की कथा भी कृपया हमारे चैनल पर आप जरूर सुनें। वो कथा भी शीघ्र ही हमारे चैनल पर डाली जाएगी। तो मंदिर श्री बंसी वाले महात्मा यूट्यूब चैनल की ओर से श्री राधा अष्टमी के व्रत के संबंध में आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्री राधा अष्टमी व्रत की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री राधा अष्टमी व्रत की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।